Hello guys, welcome to KRISHI CROCHET channel. तो आज मैं आप लोगों को पाँच और चार नंबर laddu gopal के लिए ड्रेस बना के दिखाऊंगी। बहुत ही सुंदर सा ड्रेस है, इसका कलर तो देखिए बहुत अच्छा लग रहा है और इसको बनाना बहुत ही आसान है। और मैंने स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाया, कोई भी मैंने वीडियो स्किप नहीं किया। अगर स्किप किया तो मैं बता के आपको स्किप करूँगी, नहीं तो बिना बता के नहीं करूँगी, वो आपको भी मालूम है। और मेरा चैनल में और भी बहुत सारा laddu gopal के लिए ड्रेस है, चैनल में जाएंगे तो वीडियो मिल जाएगी और वीडियो का लिंक मैं आई बटन डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। तो चलिए ज़्यादा नहीं बात करेंगे, बनाना शुरू करते हैं। क्रोशिया हुक ले लिया 2.5 mm यानी 12 नंबर क्रोशिया। और इसके बाद देखिए मैंने चोली बना लिया, तो इसका वीडियो आपको मिल जाएगी मेरा चैनल में और वीडियो का लिंक मैं आई बटन डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, ठीक है। तो ब्लाउज बनाने के बाद मैंने घेरा में दो राउंड मैंने बना लिया, जैसे कि घेरा बनाते हैं। देखिए राउंड नंबर वन में देखिए पहला राउंड है घेरा में हर चेन के ऊपर दो दो बार, देखिए हर चेन के ऊपर दो दो बार डबल क्रोशिया मैंने बना दिया। तो पहला राउंड कंप्लीट किया। उसके बाद देखिए सिंगल सिंगल एक दो, उसके बाद तीसरी चेन में एक ही लूम में दो डबल क्रोशिया, फिर एक दो तीन, तीसरी में दो डबल क्रोशिया, फिर एक दो तीन, तीसरी में दो डबल क्रोशिया। तो जैसे नॉर्मल घेरा बनता है ना, सेम उसी तरह से मैंने एक और दो राउंड मैंने बना लिया। अब यहाँ पे एक चेन लेके धागा को काट देंगे। और देखिए इस साइड मैंने बॉर्डर बना दिया और एक साइड मैंने छोड़ दिया, टेंशन मत लीजिए, मैं बना के दिखा दूंगी लास्ट में। और बॉर्डर के लिए जो कलर मैंने लिया सेम पर्पल कलर में ही ले लेती हूँ। यहाँ पे सबसे पहले मैंने नॉट लगा दिया और यहाँ पे क्रोशिया में मैंने डाल लिया। जहाँ पे मैंने स्लीव स्टिच किया सेम इसी होल में इस तरह से क्रोशिया डालेंगे और उनको फंसाएंगे। फिर एक दो तीन चार और पाँच, पांच चेन मैंने बना लिया। पांच चेन बनाने के बाद लूप लेंगे। लूप लेने के बाद देखिए क्या करेंगे। देखिए जो पहला डबल क्रोशिया है तो एक दो तीन, तीसरी चेन के ऊपर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक दो, दो चेन। तो देखिए दो चेन लूप लेंगे, एक चेन छोड़ेंगे और दूसरी चेन के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर एक चेन लूप लेंगे, इसी होल में फिर से और एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो देखिए यहाँ पे भी बन गई। इसके बाद दो चेन, एक दो, दो स्किप करेंगे, तीसरी चेन में डबल क्रोशिया बनाएंगे सिंगल, फिर एक और दो, दो चेन लूप लेंगे, फिर एक चेन स्किप करेंगे और दूसरी चेन में भी बनाएंगे। एक चेन लिया, फिर इसी होल में और एक बार डबल क्रोशिया। तो देखिए एक चेन में भी बनाएंगे, भी के मिडिल में एक चेन लेना है, उसके बाद दो चेन, दो चेन और डबल क्रोशिया, ठीक है। देखिए यहाँ पे दो मैंने स्किप किया और यहाँ पे एक चेन मैंने स्किप किया, इसके बाद दो चेन, ठीक है। इसके बाद एक दो तीन, तीसरी चेन में डबल क्रोशिया, एक और दो, दो चेन, एक चेन छोड़ेंगे।
यहाँ पे भी बनाएंगे, ठीक है। तो इसी तरह से राउंड हम कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए राउंड कंप्लीट हो गई। देखिए यहाँ पे भी बनाने के बाद दो चेन और यहाँ पे एक चेन मैंने स्किप करके डबल क्रोशिया मैंने बनाया। इसके बाद दो चेन लूप लेंगे, यहाँ पे एक भी बनाना है। देखिए जहाँ पे मैंने स्टार्ट किया सेम इसी होल में डबल क्रोशिया चेन वन, और देखिए यहाँ पे मैंने फाइव चेन लिया था, एक दो तीन, ऊपर से दो चेन छोड़ के तीसरी चेन में स्लिप स्टिच। तो देखिए यहाँ पे एक भी बन गया। अब देखिए स्लिप स्टिच करते हुए ये डबल क्रोशिया तक आना है, एक बार, दो बार, और ये डबल क्रोशिया के ऊपर एक बार स्लिप स्टिच करना है, ठीक है। लूप लेंगे, लूप लेने के बाद देखिए ये जो भी है हमको यहाँ पे नहीं बनाना है, इस तरह से हमको उठाना है भी को, ठीक है। इस तरह से हम पकड़ लेंगे और यहाँ पे सेवन डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक दो तीन चार हो गई, पाँच छः और ये हो गई सात, ठीक है। सात बार बनाने के बाद देखिए जहाँ पे मैंने बनाया डबल क्रोशिया, जस्ट इसकी सीधा इस तरह से उठाएंगे और यहाँ पे हम स्लिप स्टिच बनाएंगे। देखिए स्लिप स्टिच बनाया, लूप लेंगे और ये देखिए जो भी का ये दूसरा डबल क्रोशिया है, जब आप बनाएंगे आपको पता चलेगी इसके ऊपर सेवेंथ डबल क्रोशिया बनाना है। तो देखिए सेवेंथ डबल क्रोशिया मैंने बना लिया, ठीक है। अब देखिए सीधा करेंगे तो आपको पता चल जाएगी, ये देखिए इस तरह से दिखेगी। और आप जोड़ना कहाँ है, देखिए जो डबल क्रोशिया ये उल्टा स, ये उल्टा है, यहाँ पे हम सिंगल क्रोशिया से जोड़ देंगे, ठीक है। फिर से लूप लेंगे और ये जो फिर नेक्स्ट भी है इस तरह से उठाएंगे और यहाँ पे फिर से सेवेंथ डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो देखिए सेवेंथ डबल क्रोशिया हो गई। अब देखिए सीधा करेंगे, सीधा करने के बाद जस्ट जहाँ पे मैंने ये भी बनाया जस्ट उसी के सीधा एकदम डबल क्रोशिया इस तरह से उठाएंगे और यहाँ पे स्लिप स्टिच बनाएंगे, ठीक है। इस घर से निकाला, फिर से लूप लेंगे। देखिए भी का एक डबल क्रोशिया के ऊपर तो सात बना लिया, फिर से जो भी का डबल क्रोशिया दूसरा है इसके ऊपर भी सेवेंथ डबल क्रोशिया बना लेंगे।
देखिए सेवेंथ डबल क्रोशिया बना लिया। अब देखिए कहाँ जोड़ना है, नेक्स्ट जो सिंगल डबल क्रोशिया है इसके ऊपर सिंगल क्रोशिया से जोड़ देना है। अब देखिए ड्रेस सीधा करेंगे तो ये पत्ती आपको समझ में आ जाएगी। तो इसी तरह से हम यहाँ से बनाते आएंगे यहाँ तक, ठीक है। तो देखिए राउंड कंप्लीट हो गई और यहाँ पे जोड़ देंगे। देखिए जहाँ पे मैंने स्टार्ट किया था सेम इसी जगह स्लिप स्टिच से जोड़ देंगे। इसके बाद एक दो तीन चार पाँच छः और सात, सात चेन लिया। सात चेन लेने के बाद देखिए ये सीधा कर दिया मैंने। सीधा करने के बाद देखिए ये जो सिंगल क्रोशिया बनाया था पत्ती के बाद सेम इसी जगह हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। फिर से सेवन चेन, एक दो तीन चार पाँच छः सात। फिर से देखिए ये जो सिंगल क्रोशिया बनाया इसी सेंटर में हम सिंगल क्रोशिया से जोड़ देंगे। तो इस तरह से आप राउंड पूरा कंप्लीट कर लीजिए। तो देखिए राउंड कंप्लीट हो गई और जहाँ पे मैंने स्टार्ट किया था सेम यहाँ पे एक चेन लेके धागा को काट देंगे। उसके बाद देखिए मैंने व्हाइट व्हाइट कलर का धागा मैंने ले लिया, आपको जो पसंद है आप लीजिए। और देखिए ये जो मैंने सिंगल क्रोशिया बनाया सेम इसी होल में एक बार सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए सिंगल क्रोशिया बनाया, लूप लेंगे और ये जो चेन है चेन में हम सेवेंथ डबल क्रोशिया बनाएंगे, ठीक है। तो सेवेंथ डबल क्रोशिया बना के मैं दिखाती हूँ। तो देखिए सेवेंथ डबल क्रोशिया बन गई। अब यहाँ पे बनाएंगे दो चेन, लूप लेंगे और इस साइड भी सेवेंथ डबल क्रोशिया आपको बनाना है। तो मैं सेवेंथ डबल क्रोशिया बना के दिखाती हूँ। तो देखिए सेवेंथ इस साइड सेवेंथ डबल क्रोशिया और इस साइड, तो पैटर्न हो गई, ये पत्ती रेडी हो गई। अब देखिए यहाँ पे जो सिंगल क्रोशिया बना हुआ है इसमें हम बनाएंगे सिंगल क्रोशिया। फिर से लूप लेंगे और फिर ये जो चेन है इसमें फिर से सेवेंथ डबल क्रोशिया, बीच में दो चेन, फिर से सेवेंथ डबल क्रोशिया। तो हर पत्ती इसी तरह से बनाते जाएंगे और सिंगल क्रोशिया के ऊपर सिंगल क्रोशिया से जोड़ते जाएंगे। ये जो सिंगल क्रोशिया है इसमें जोड़ते जाएंगे। तो इसी तरह से हम राउंड कंप्लीट कर लेंगे। और ये वाला पत्ती कंप्लीट होने के बाद जब सिंगल क्रोशिया बनाएंगे डायरेक्ट लूप लेके चेन के ऊपर डबल क्रोशिया बनाना स्टार्ट कर दीजिए, बीच में कोई चेन नहीं लेना है। तो देखिए राउंड कंप्लीट हो गई और यहाँ पे जहाँ पे सिंगल क्रोशिया मैंने बनाया था इसी जगह पे स्लीव स्टिच से जोड़ेंगे और एक चेन लेके धागा को काट देंगे। तो देखिए पीछे की तरफ मैंने दे दिया, एक दूसरे के साथ नॉट लगाएंगे और एक्स्ट्रा धागा को कट कर देंगे। और फिर दूसरा धागा लेंगे, आपकी पसंद की कोई भी कलर लीजिए, क्रोशिया में डालेंगे और आप कहीं से भी आप स्टार्ट कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि जहाँ पे स्लिप स्टिच किया वहीं से आपको स्टार्ट करना है, बस आपको स्टार्ट करना है। ये जो सिंगल क्रोशिया बना हुआ है यहाँ पे सिंगल क्रोशिया बनाएंगे।
देखिए सिंगल क्रोशिया बनाया। सिंगल क्रोशिया बनाने के बाद लूप लेंगे और ये जो सेवेंथ डबल क्रोशिया है तो पहला डबल क्रोशिया को इस तरह से उठाएंगे, एक बार फ्रंट से बनाएंगे और एक बार बैक से लेंगे इस तरह से पीछे से, ठीक है। और एक बार फ्रंट से और एक बार बैक की तरफ से उठाएंगे डबल क्रोशिया को। यहाँ पे सेवेंथ डबल क्रोशिया है तो सेवेंथ को सब डबल क्रोशिया को उठाना है। और इसके बाद देखिए होल है, होल में बनाएंगे डबल क्रोशिया एक बार, दो चेन सेम इसी होल में और एक बार डबल क्रोशिया, ठीक है। अब देखिए ये जो इस साइड मैंने ये जो उठा के मैंने बनाया तो ये वाला भी इस साइड जो सेवेंथ डबल क्रोशिया है तो पहला डबल क्रोशिया को इस तरह से हम उठा के ही बनाएंगे, ठीक है। तो जैसे ये भी मैंने उठा के बनाया तो यहाँ पे भी स्टार्ट इस तरह से करना है, जैसे ख़त्म होगी उस तरह से आपको यहाँ पे स्टार्ट करनी है। इसके बाद लूप लेंगे, अब बैक से बनाएंगे। अब देखिए फ्रंट से बनाएंगे, फिर बैक से उठा के इस तरह से, यानी चेन पे नहीं बनाना है आपको। और देखिए ये फ्रंट से बनाना है, जैसे कि स्टार्ट किया था फ्रंट से, उसके बाद बैक में बनाया, सेम उसी तरह से आपको कंप्लीट करना है ये वाला पत्ती। अब देखिए जहाँ पे सिंगल क्रोशिया बना हुआ है यहाँ पे हम सिंगल क्रोशिया करेंगे, फिर से लूप लेंगे तो यहाँ पे देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो पहला डबल क्रोशिया को इस तरह से उठाएंगे, फिर बैक से लेंगे, एक बार बैक से उठाएंगे डबल क्रोशिया को, एक बार फ्रंट से उठाएंगे डबल क्रोशिया को। अब देखिए ये लास्ट है, इसे इस तरह से फ्रंट से ही उठाएंगे। अब देखिए अब ये चेन में बनाएंगे डबल क्रोशिया, एक दो चेन, सेम इसी होल में फिर से और एक बार डबल क्रोशिया। अब देखिए यहाँ जैसे कि ऊपर से सामने की तरफ से उठाया फ्रंट से, अब इससे भी सेम ऐसा ही करना है आपको। फिर से बैक से लेंगे तो इसी तरह से पत्ती कंप्लीट करेंगे, हर पत्ती इसी तरह से हम कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। तो देखिए मेरा राउंड कंप्लीट हो गई। और यहाँ पे देखिए ये जो सिंगल क्रोशिया जहाँ पे मैंने किया स्टार्ट किया, सेम इसी जगह पे हम स्लिप स्टिच बना के एक चेन लेके धागा को काट देंगे।
इसके बाद दूसरा कलर लेंगे और यहाँ पे नॉट लगाएंगे और क्रोशिया में डाल लेंगे। तो आप यहीं से भी स्टार्ट करो या कहीं से भी स्टार्ट करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पे हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए सिंगल क्रोशिया बनाया, लूप लेंगे और ये जो धागा है पीछे की तरफ दे देंगे। लूप लेने के बाद देखिए स्टार्ट में ये देखिए ये फ्रंट में है, इसे उठाएंगे और यहाँ पे बनाएंगे डबल क्रोशिया। फिर देखिए ये बैक, बैक में है, इसे बैक से उठाएंगे, यानी कि जैसा जो डबल क्रोशिया आपको दिख रहा है ऐसे ही आपको उठा के डबल क्रोशिया बनाना है। जो फ्रंट से है वो फ्रंट से आपको बनाना है, जो बैक से है उसे ऐसे ही बैक से ही उठाना है। तो आप यहाँ पे क्या करेंगे, ये देखिए ये जो मिडिल में दो डबल क्रोशिया मैंने बनाया था तो इसे बैक से उठाएंगे इसको, ठीक है। हर राउंड में एक एक डबल क्रोशिया बढ़ते जाएगी। हो गया। फिर होल में बनाएंगे एक डबल क्रोशिया, दो चेन, फिर इसी होल में फिर से और एक बार डबल क्रोशिया। इसके बाद देखिए जैसे कि ये बैक से उठाया तो ये जो डबल क्रोशिया है वही करेंगे, जैसे स्टार्ट में रहेगी तो ये भी ऐसे ही रहेगी। देखिए, देखिए देखिए ये वाला बैक से उठाया इस साइड, तो इसको भी बैक से ही उठाया। तो फिर से देखिए ये फ्रंट से है, इसे फ्रंट से ही उठाएंगे, जो बैक से है उसे जो डबल क्रोशिया जैसा है ऐसा ही उठाएंगे। बस आपको क्या करना है, जो मिडिल में दो डबल क्रोशिया है वहीं पे थोड़ा सा आपको चेंज करना है और कुछ नहीं। मैं और एक पत्ती आपको दिखा देती हूँ। अब देखिए यहाँ पे सिंगल क्रोशिया है तो यहाँ पे हम सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन कर देंगे। फिर से देखिए ये फ्रंट से है तो इसे इस तरह से उठाएंगे, फिर ये बैक से है तो बैक से ही उठाएंगे। जो पीछे की तरफ है वो पीछे की तरफ से ही आपको बनाना है, जो सामने की तरफ है वो सामने की तरफ से आपको बनाना है। अब देखिए अब आ गया है ये जो होल में दो डबल क्रोशिया है, इसे बैक देखिए ये वाला फ्रंट से बनाया ना तो इसको हम बैक से ही उठा के पीछे की तरफ से उठा के हम बनाएंगे। फिर होल में बनाएंगे एक डबल क्रोशिया, दो चेन, इसी होल में फिर से और एक बार डबल क्रोशिया, इसे भी हम फ्रंट से ही उठाएंगे।
अब देखिए ये सामने की तरफ से है, ठीक है। तो इसी तरह से आपको राउंड कंप्लीट करना है, हर पत्ती में यही करना है आपको, ठीक है। तो इसी तरह से आप कंप्लीट कर लीजिए। तो देखिएगा इस राउंड कंप्लीट हो गई। अब यहाँ पे देखिए सिंगल क्रोशिया से हम जोड़ देंगे। जहाँ पे मैंने सिंगल क्रोशिया बना के स्टार्ट किया था सेम इसी जगह पे स्लिप स्टिच से जोड़ देंगे और एक चेन लेके धागा को काट देंगे। फिर दूसरा कलर धागा ले लेंगे। फिर देखिए यहाँ पे मैंने स्लिप स्टिच से जोड़ा, तो यही से ही हमको स्टार्ट करना है। सिंगल क्रोशिया बनाया। सिंगल क्रोशिया बनाने के बाद देखिए ये जो उठा हुआ डबल क्रोशिया है फ्रंट की तरफ है, तो इसे हम उठा के बनाएंगे। फिर ये बैक की तरफ है। देखिए ये रेड कलर नहीं है, ये पिंक कलर है, रानी पिंक है, तो कैमरा में रेड कलर दिख रहा है। तो इसी तरह से हम यहाँ तक आ जाएंगे। तो देखिए जे जो डबल क्रोशिया जैसा है हम उसी तरह से उठा के मैंने बना लिया, ठीक है। जो बैक में है वो बैक से ही बनेगी, जो फ्रंट में है वो फ्रंट से ही बनेगी। अब देखिए ये होल में जो दो डबल क्रोशिया है, अब इससे उठा के देखिए ये वाला जो है ये बैक में चली गई, तो इससे हम फ्रंट से ही उठाएंगे। फिर इसी होल में डबल क्रोशिया, दो चेन और डबल क्रोशिया बनाया और इसे भी फिर से उठाएंगे। देखिए ये वाला जैसे उठाया इससे भी हम उठा के ही बनाएंगे। और ये देखिए बैक से है डबल क्रोशिया। तो इसी तरह से हम बनाते हुए आएंगे और सिंगल क्रोशिया के ऊपर सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। तो इस तरह से हम पूरा पत्ती जितना पत्ती है सब कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। तो इसे कंप्लीट करने के बाद यहाँ पे मैं सिंगल क्रोशिया से जोड़ूंगी, जोड़ने के बाद ही मैं दूसरी कलर ऐड करूंगी, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे राउंड कंप्लीट करने के बाद एक यहाँ पे स्लिप स्टिच से मैंने जोड़ दिया और एक चेन लेके धागा को काट देंगे। तो दूसरी कलर ले लेंगे और यही से ही स्टार्ट कर देंगे जहाँ पे सिंगल क्रोशिया बनाया। जब आप बनाओगे आपको पता चल जाएगी। इस तरह से वूल को फंसाएंगे और यहाँ पे चेन वन लूप लेंगे, जैसे कि ऐसे ये फ्रंट में उठा हुआ है तो यहाँ पे डबल क्रोशिया बनाएंगे। जैसा जो डबल क्रोशिया है सेम उसी तरह से आपको बनाना है। एक बार बैक से उठाएंगे डबल क्रोशिया को और एक बार फ्रंट से उठाएंगे डबल क्रोशिया को।
ये देखिए ये जो दो डबल क्रोशिया है इस तरह से बैक से उठाएंगे और यहाँ पे डबल क्रोशिया बनाया और फिर से होल में बनाएंगे डबल क्रोशिया, दो चेन, सेम इसी होल में और एक बार डबल क्रोशिया। अब देखिए इसको फ्रंट से उठाया, बैक से उठाया तो इसको भी बैक से ही उठाएंगे। अब आ गया फ्रंट से। तो इसके बाद देखिए लूप लेंगे, ठीक है। लूप लेने के बाद यहाँ पे और सिंगल क्रोशिया नहीं बनाएंगे, जैसे कि यहाँ तक आने के बाद सिंगल क्रोशिया बनाया था तो नहीं बनाएंगे। लूप लेंगे और ये जो यहाँ पे पर्पल कलर का ये जो होल है इस तरह से उठाएंगे यहाँ पे लंबा करके। इसके बाद फिर से लूप लेंगे और एक बार धागा को घुमाएंगे और यहाँ पे पूरा धागा सब निकाल देंगे और सिंगल क्रोशिया बना दिया। फिर लूप लेंगे, देखिए ये जो उठा हुआ डबल क्रोशिया है इसे उठाएंगे और यहाँ पे डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर बैक से, तो देखिए कुछ इस तरह से दिखेगी। तो यहाँ तक आ जाइए, यहाँ पे जो सिंगल क्रोशिया है यहाँ तक बनाते हुए आ जाइए। तो देखिए यहाँ तक मैं पहुँच गई हूँ। यहाँ पे जो सिंगल क्रोशिया मैंने बनाया था, अब लूप लेंगे तो सिंगल क्रोशिया नहीं बनाएंगे, इस तरह से यहाँ पे धागा को लंबा करेंगे, फिर से लेंगे लूप, फिर से यहाँ से घुमाएंगे और देखिए यहाँ पे सब धागा निकालेंगे, एक लूप छोड़ देंगे। अब देखिए क्रोशिया में दो आ गई, दोनों को एक साथ निकाल दिया। फिर से लूप लेंगे, फिर जैसे हम बना के आते हैं उसी तरह से आप बना लीजिए, फ्रंट से और बैक से, कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। बस कुछ इस तरह से दिखेगी, ये जो पत्ती है इस तरह से आ जाएगी। तो इसी तरह से हम पूरा राउंड कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए राउंड मेरा कंप्लीट हो गई। अब यहाँ पे देखिए लास्ट ये है, हम एक रख दिया आपको दिखाने के लिए। देखिए लूप लेंगे और यहाँ से इस तरह से एक और ये हो गई दो बार, दो बार घुमाया धागा, सब एक साथ निकाल दिया, दो छोड़ दिया, दोनों को एक साथ निकाला। और देखिए जहाँ पे मैंने ये जो स्टार्ट किया था सिंगल क्रोशिया से, यहाँ पे स्लिप स्टिच से जोड़ेंगे और एक धागा लेके एक चेन लेके धागा को काट देंगे। अब देखिए यहाँ पे लेके आएंगे पीछे और यहाँ पे नॉट लगा देंगे। तो देखिए राउंड कंप्लीट हो गई। अब यहाँ पे बाजू में बॉर्डर देंगे। ये वाला बॉर्डर मैंने कैसे बनाया आपको मैं अभी दिखा देती हूँ। सबसे पहले तो हम नॉट लगा लेंगे और क्रोशिया में नहीं, सॉरी क्रोशिया में डालेंगे नहीं। ये देखिए ये जो होल है, ये डबल क्रोशिया वाला जो होल है, यहाँ पे इस तरह से हम क्रोशिया डालेंगे और उल को फंसाएंगे। और यहाँ पे देखिए एक चेन लिया, इसके बाद और एक चेन लेंगे। तो देखिए दो चेन हो गई और नेक्स्ट होल छोड़ देंगे और ये जो चेन है, चेन में हम बनाएंगे स्लिप स्टिच, दो चेन, फिर नेक्स्ट में बनाएंगे स्लिप स्टिच, फिर से दो चेन, नेक्स्ट में बनाएंगे स्लिप स्टिच, फिर से दो चेन, नेक्स्ट में बनाएंगे स्लिप स्टिच। देखिए इस तरह से लूप बन जाएगी। तो पूरा राउंड कंप्लीट यहाँ तक कर लीजिए। तो देखिए मैंने यहाँ तक मैंने बना लिया। अब देखिए होल छोड़ेंगे और जैसे मैंने स्टार्ट किया था जहाँ से सेम ये डब-, ये जो डबल क्रोशिया है यहाँ पे स्लिप स्टिच बनाया, दो चेन लेंगे, फिर देखिए ये जो दो चेन मैंने लिया था यहाँ पे स्लिप स्टिच बनाएंगे, फिर एक दो, दो चेन, नेक्स्ट चेन में बनाएंगे स्लिप स्टिच, फिर दो चेन, नेक्स्ट चेन में बनाएंगे स्लिप स्टिच, फिर से दो चेन, नेक्स्ट चेन में बनाएंगे स्लिप स्टिच। ठीक है, तो इसी तरह से राउंड बन के आ जाएगी। तो इस तरह से हम कंप्लीट कर लेंगे यहाँ तक। तो देखिए राउंड की एंड में पहुँच गई हूँ। तो यहाँ पे बना लिया। आप ये जो होल दिख रहा है यहाँ पे नहीं बनाएंगे। देखिए जहाँ पे स्टार्ट किया था सेम ये जो चेन दिख रहा है यहाँ पे स्लिप स्टिच से हम जोड़ देंगे और एक चेन लेके धागा को काट देंगे और पीछे की तरफ लेके जाएंगे। ये जो दोनों धागा निकला हुआ है एक दूसरे के साथ ना बांध देंगे और एक्स्ट्रा धागा को हम काट देंगे। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे बॉर्डर बन गई। अब यहाँ पे भी बॉर्डर दे देंगे। यहाँ पे जो बॉर्डर देंगे सिंगल क्रोशिया से बनाएंगे। यहाँ से लेके सिंगल क्रोशिया से हम बॉर्डर बना लेंगे। ऐसे भी सिंगल क्रोशिया का बॉर्डर मैंने बहुत बार दिखा चुकी हूँ, तो अभी नहीं दिखाएंगे। यहाँ पे बॉर्डर कंप्लीट करके दिखाते हैं। तो देखिए बॉर्डर में मैंने यहाँ से स्टार्ट किया, दो देखिए यहाँ पे दो सिंगल क्रोशिया मैंने बनाया, दो सिंगल क्रोशिया बनाया। तो मिडिल में एक सिंगल क्रोशिया बनाने के बाद एक चेन, उसके बाद सिंगल क्रोशिया, तो एक ही होल में दो सिंगल क्रोशिया। फिर नेक्स्ट होल में सिंगल क्रोशिया बनाया, मिडिल में एक चेन लिया, फिर से और एक बार इसी होल में सिंगल क्रोशिया बना दिया। यहाँ पे आया टर्न, यहाँ पे घूमना रहता है, तो यहाँ पे सिंगल क्रोशिया दो चेन, ठीक है, दो चेन लेने के बाद फिर से सिंगल क्रोशिया, उसके बाद मिडिल में एक एक चेन लीजिए, नहीं तो ज़्यादा खिंचा खिंचा सा हो जाएगी और दो दो डबल क्रोशिया आप स्किप करते जाइए। मैं जैसे कि ये देखिए ये चेन में मैंने बना रही, ये होल में बना रही हूँ, चेन में नहीं बना रही हूँ। देखिए एक सिंगल क्रोशिया मैंने बना लिया, इसके बाद एक चेन दो छोड़ देंगे और होल में हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। ठीक है, इस तरह से एक एक सिंगल क्रोशिया बनाने के बाद एक चेन लीजिए, तब ये ज़्यादा खींचा खींचा सा नहीं आएगी। तो इस तरह से आप कंप्लीट कर लीजिए यहाँ तक। तो देखिए मैंने बॉर्डर बना लिया, जहाँ से स्टार्ट किया था सेम ये बराबर होना चाहिए। ठीक है, तो एक चेन लेके धागा को काट दिया, पीछे लेके जाएंगे और नॉट लगा देंगे। तो ड्रेस मेरा रेडी हो गई। तो यहाँ पे आप एक काम कर सकते हो, यहाँ पे मोती डाल के डेकोरेट कर सकते हो। एक एक मोती सुई धागा से यहाँ पे डाल सकते हो या ग्लू से भी यहाँ पे चिपका सकते हो। यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, ठीक है, स्टोन होगा तो वो भी आप डेकोरेट कर सकते हो। यहाँ पे भी एक मोती लगा सकते हो या स्टोन लगा सकते हो, नहीं भी देंगे तब भी अच्छा लगेगी, बहुत ही सुंदर है। आई होप मेरा वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी, थोड़ा सा भी अच्छी लगी तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और मेरा चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।